कचा चुठा में आज बात उस खबर से शुरू करेंगे जिसने पुतिन को गाजा में जंग के लिए आखरकार मजबूर कर दिया अगर अगले 24 घंटे में इसरेली सेना ने गाजा पटी पर भीशन हमला किया तो फिर रूस बहुत बड़ी जंग शुरू कर सकता है इसमें कोई शक नहीं पहिशमेशा की मीडिया के मताबिक वलादिमिर पुतिन ने नेतन याहू को दो टूक कह दिया कि अब रूस गाजा और सिरिया पर और हमले किसी भी कीमत पर बरदाश्ट नहीं करेगा बंद करो गाजा में गदर पुतिन की जंगी धम की काजा युद्ध में लगभग 15,000 मौते होने के पाद इस्राइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू भयान खोन खराबा करने पर उतारू है हालात ये हो गए हैं कि पिछले 12 गंटे के अंदर इस्राइली सेना ने उत्तरी गाजा में कई जगवों पर सीस पायर को तोड़ते हुए हमास के ठिकानों पर मिसाइलों और ज्रोन से सीधा हमला किया है लेकिन इस बीच एक खबर रूस से निकल कर आई है जिसने पूरी दुनिया को संग करकर रख दिया है 71 साल के रूसी राश्च्टपती व्लादे मेर पुतिन ने साफ चेताबनी दी है कि अगर गाजा में घूनी गदर नहीं रुका तो फिर गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली सेना पर भयंकर हमले शुरू हो जाएं नेतन याहू को चेताबनी देते हुए पुतिन ने जो कहा है उसने अमेरिका समेत तमाम पश्चमी देशों को गहरे संकट में डाल दिया है जराद देखी पुतिन ने ऐसा क्या कह दिया है कि अब गाजा युद्ध इसराइली सेना के लिए गले की हटी बनता जा रहा है गाजा से सीरिया तक रूस का बदला शुरू रूसी राश्पती व्लादमिर पुतिन ने प्रधार मंत्री बिन्यमिन नेतन याहू को सीधी चैताबनी देते हुए कहा है कि अगर गाजा युद्ध नहीं रोका तो फिर सीरिया भी इसराइल पर सीधे और बड़े हमले शुरू कर देगा पुतिन ने हमास और इसराइल के बीच संघर्ष विराम पर बोलते हुए साब कहा है कि इसराइल जिस तरह से सीध वायर की आड़ में काजा से लेकर सीरिया तक हमले कर रहा है उसकी वज़ा से अब फिलिस्तीन इसराइली संघर्ष तीबर वृद्धी की ओर बढ़ चुका है पुतिन ने अपनी चेतावनी में ये खुलासा नहीं किया है कि क्या रूस की सेना सीधे तोर पर इसराइल के खिलाफ जंग में उतरे या फिर रूस इरान और लिबनान के जरिये इसराइल पर बड़ा हमला करवाएगा खबर ये भी है कि सीरिया में मौजूद रूसी सेने अटो पर इसराइल के खिलाफ युद की तैयारी पूरी कर ली गई है हम आपको बता दें कि पुतन ने इसराइल से साफ कह दिया है कि अब गाजा में मासून फिलिस्तीनियों की मौत का तमाशा रूस नहीं देखेगा दावा किया जा रहा है कि मौसकों ने इरान, सीरिया और लिबनान को बड़ी जंग के लिए तैयार रहने को कह दिया है कर दावा प्राव प्रावा प्रेवर नुका जार्वा नव जावा एरोओ ल? कर वह ए за को दोला वार कियुवक्ष कर दोला डिए एक्र बालब का रहत अंग्भा है अब आप ये भी जान लीजिए कि जब से हमास और इसराइल के बीच सीज फायर हुआ है तब से उत्तरी गाजा दक्षणी गाजा और वेस्ट बेंट में ऐसा क्या हुआ है कि फिलिस्तीनियों और हमास के लड़ाकों को बचाने के लिए पुतिन को सीधे जंग के मैदान में उतरना पड़ा है मिडल इस्ट और रूसी मीडिया के दावों के मताबे इसराइल ने पिछले 36 घंटे में हमास के एक बहुत बड़े कमांडर को सीध फायर के दोरान ही जबरदस्त हमले में माड डाला है अब सबाल उगता है कि जब सीध फायर है तो फिर इसराइल डंके की चोट पर हमास के टॉप कमांडर या कहें लीडर्शिप से जड़े नेताओं को क्यों मार रहा है डिफेंस एक्सपर्ट्स के मताबिक इसराइली सेना के ख़वे एजेंसी मौसाग और शिन बिद के पास हमास के सभी टॉप कमांडर्स की पूरी लिस्ट है जो हमास के हमलों को कंट्रूल करते हैं यही वज़ा है कि जैसे ही सीस फायर हुआ हमास के टॉप कमांडर आगे के हमलों को लेकर मूवमेंट करने लगे जिसकी भनक मुसाद और शिन बेत को लग गए और फिर इसराइल के आईडियफ ने ख़विया सूचना के आधार पर इहें मार डाला यही नुकसान हमास पर बेहत भारी पड़ रहा है जिसके खिलाब अब पते ने इसराइल को धंकी दी है कि अगर सीस फायर के दौरान गाजा या फिर सीरिया पर हमले तेज किये तो फिर ये युद्ध पूरी तरह से बेकावू हो जाएगा और रूस चुप रहकर तमाशा बिल्कुल भी नहीं देखेगा अब आप ये भी जान लीजिए कि सीस फायर के दौरान हमास का कौन सा बड़ा टॉप कमांडर मारा गया है हमास के दो टौप कमांडर्स को इसराइली सेना ने इस तरह से मारा है कि यही नहीं पता चल पाया कि उन्हें सीस फायर के दौरान मारा गया या फिर पहले मारा गया हमास ने खुद 26 नवंबर को पुष्टी की है कि हमास के उत्तरी ब्रिगेड के दो कमांडर मारे गए हमास के मताबक आईडियफ ने उत्तरी ब्रिगेड के कमांडर एहमद अल गंडौर को हवाई हमले में मार डाला है इस से पहले IDF ने हमास के कमांडर एहमद अलगंडौर को मारने की तीन बार पूशिश की थी इसके अलावा हमास के उत्री ब्रिगेड में रॉकेट डिवीजन के कमांडर आइमान सियाम को भी IDF मार्च पी हमास के मिलिटरी विंग के मुताबिक हमास के कुल पांट सबसे टॉप अधिकारी मारे गए हैं दावों के मुताबिक ये सभी टॉप कमांडर युद्ध विराम शुरू होने से मारे गए हैं जबकि कुछ रिपोर्ट में दावा किया गया है कि सीज फायर के दोरान है इस्राइली सेना की स्पेशल पोर्ट ने हमास के पांच कमांडर्स की टागेट किलिंग की है सीज फायर तोड़ा तो तोड़ देंगे इस्राइल हमास के सत्तर से ज्यादा कमांडर्स मारे जा चुके हैं जिन में से पंद्रा बेहत माहिर और दिगज कमांडर्स थे लेकिन जिस दरह से सीजफायर के आड़ में इसराइली सेना ने गदर मचाया है उसे लेकर पुतिन बेहद अक्टिव है इरान के राश्ट्रपती रईसी से पुतिन की नजदीकियों ने इसराइल के खिलाब नई मुसीबत खड़ी कर दी है तो वहीं सीरिया की प्रमुक असद से पुतिन की पुरानी और गहरी दोस्ती ने इसराइल को गज़ा से लेकर सीरिया तक मुसीबत में डाल दिया है सीरियाई रज्य समाचार एजेंसी के दावों के मुताबिक पिछले 18 घंटे में दक्षन पश्चम सीरिया में इसराइली हवाई हमलों में सीरिया के सेन्ने ठिकानों को भारे नुकसान हुआ दावों के बुताबिक सीरिया में हुई इसराइली हमले में उसके 8 सेनिक बारे गए है जबकि 7 घायल हुए है सीरिया में इसराइल का हवाई हमला सीरिया के दक्षन पश्चमी शेहर दारा के पास सेन्ने ठिकानों पर हुआ है जिसे लेकर पुतेन पुरी तरहा से पौखला गए है इसलिए उन्होंने इसराइल को सीधी ध्थम की दी कि अगर गाजा और सीरिया में इसराइली हमले इसी तरहा से दोबारा हुए तो जंक बहुत भयानक हो जाएगी पिर मैंडाना क्रि काल सnhलाइली तरहा ड्रहा हमलें network त्यरहार diss quo इधर हमास के दोरा बंधकों के रिहाई के दोरा एक बड़ी हैरां करने वाली ख़बर सामने आ रही है रूस को अपना सबसे वफादार दोस्त मानने वाले हमास ने रूसी बंधकों को लेकर ऐसा एलान कर दिया है जिसने पुतन के कद्ध को दुनिया भर में काफी उचा कर दिया है हमास के वरिष्ट अधिकारी ने दावे के साथ एलान किया है कि हम रूस और राष्ट पति पुतन का बहुत सम्मान करते हैं इसलिए गाजा में बंधक रूसी नागरिकों को हमास बिना शर्त रिहा करने जा रहा है हमास के टॉप लीजर ने पुतन को सम्मान देते हुए बयान दिया है कि रूसी बंधकों को रिहा करके हमास पुतन को सच्चे दोस्त होने का सम्मान दे रहा है इधर कतर मिसर और अमेरिका ने मिलकर इस्राइल और हमास के बीच सीज फायर तो करा दिया लेकिन दिक्कत ये है कि नेतन याहू और इस्राइल के कमांडरों ने साप कह दिया है कि सीज़ फायर ना तो इसराइल के बदले को रोप पाएगा और ना ही इसराइली हमलों को हम हमास का पूरी दुनिया से खात्मा कर देंगे इधर कुछ मिडल इस की मीडिया ने दावा करना शुरू कर दिया है कि गाजा पट्टी में 20,000 से ज्यादा लोग मारे गए हैं जिनकी संख्या 1967 में इसराइल अरब युद्ध में मारे गए लोगों से कहीं ज्यादा है दावा तो यहां तक किया गया है कि 120,000 से ज्यादा इमारतें गाजा में तबाह हुचकी है अब ऐसे हालात में दावे किये जा रहे हैं कि रूस गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली हमलों को काउंटर करने का मन बना चुका है क्योंकि यूकरेन की युद्ध में पुतिन ने अकेले दम पर नीटो और अमेरिका को ठका डाला है और यूकरेन पुतिन से जंग लगबग हार चुका है अब ऐसे हालात में पुतिन का होसला साथवे आसमान पर है इसलिए वो गाजा से लेकर सीरिया तक इसराइली सेना को मट्या मेट करने के तैयारी में जुट चुके हैं गाजा की आग अमारिका तक पहुँच गई है और अब अमारिका में 40 करोड बंदूक बड़ा खत्रा बन गई अमारिका में खरीब करीब हर नागरे के पास बंदूक है अमारिका में अब गाजा को लेकर ऐसी बाते पहलाई जा रही है जिससे जो बाइडन को ये लगने लगा है कि कहीं हमास का अगला हमला अमारिका में न बन जाए खाजा पट्टे के अंदर अब तक चार करोड किलोग्राम बंबरसाए जा चुके पूरा गाजा पट्टी जल कर राख हो चुका है लेकिन इस आग ने अमेरिका के सामाचिक दाने बाने को भी जला कर राख कर दिया है साथ अत्तूबत दिबाद यानि जब हमास ने इसरेल पर आतनकवादी हमला किया उसके बाद से लगातार अमेरिका के अंदर ऐसी कुपी वारदाती हो रही है जिसमें शिकार कभी यहूदी हो रही हैं तो कभी फिलिस्टी अमेरिका के आबादी 32 करोड 64 लाख है लेकिन अमेरिका के अंदर आम लोगों के बास 40 करोड बंदूके हैं यानि अमेरिका में तक्रीबन हर नागरिक के पास कम से कम एक बंदूक अवश्य है। और ऐसी इस्थिती में अगर अमेरिका के अंदर सामाजिक सत्भाव बिगड रहा है, तो जो वाइडन के लिए ये बहुत मुश्किल की घड़ी है। ताजा खबर अमेरिका के वर्लिंग्टन से है, जहाँ पर एक अमेरिकी नागरिक ने तीन फिलिस्तीनों को बोली वारती है। इस घटना ने एक बर फिर अमेरिका में फिलिस्तीन बनाम घैर फिलिस्तीन तनाव को भड़का दिया है। बर्लिंग्टन में एक अमेरिकी नागरिक ने ही शाम और अतानी तैसीन एहमर और किन्नान अब्दुल हमीद पर वर्मोट विश्विन द्याले के पास हमला किया है अमेरिका के राश्रपती जो बाइडन और उनके विदेश मंत्री एंटनी ब्लेंकन लगातार यहूदी पूझारियों यहूदी नेताओं और मुस्लिम धर्मगुरूं के संपर्क में हैं वो लगातार शांती स्थापित करने की कुशिश कर रहे हैं और बयान भी जारी कर चुके हैं लेकिन इसका कोई असर देखने को नहीं मिल रहा है अमेरिका में किस तरब फिलिस्तिनों को बोलियों की बौचार का सामना करना पड़ा है आपको आगे बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले आपको अमेरिका के हालिया घटनाओं का पूरा विबरन देते हैं जिससे ये साफ हो जाता है कि अमेरिका भी अव गाजा के आँख से बच नहीं पा रहा है ये तस्वीरें अमेरिका की ही हैं जहां पर एक 6 साल के फिलिस्तिनी बच्चे का नमाजे जनाजा पढ़ा जा रहा है ये 6 साल का बच्चा एक अमेरिका के नागरिक के हां किरायर पर अपनी मा के साथ रह रहा था लेकिन इस बच्चे को 71 साल के एक बज़ुर्ग ने चाकू से 26 वार करके माढ़ा ला। इस बच्चे के परिवार जन्होंने रोते हुए अमेरिका के सरकार से क्रातना की है कि जो युद्ध गाजा के अंदर चल रहा है उसको अमेरिका में शिफ्ट ना किया जा। इनकते हुए रहाँ I just wanna tell the whole world that we live in a country called the USA we're not in war and we're not bringing in war here too what happened that day for a gentleman that he loved that kid to start with he used to bring him toys now I want to ask anybody here a 71 year old man sitting on top of a 6 year old kid step in her more than 26 times and he was looking in his eyes you tell me it's that exaggeration you tell me what type of man he can do that is you I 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 ख़ वशिंटन में फिलिस्तीन समर्थक प्रदर्शन के दोरा एक महिला को ऐसा पूस्टर लिए दिखाया किया जिसमें यहूदियों को पूरी तरह से समाप्ट करने जैसा संदेश दिया गया था। फिलिस्तीनी काफिया एक ऐसा खपला होता है जो गले पर पहना जाता है और इसमें शिक होते हैं। फिलिस्तीन के लोगों के लिए सहनुभूति व्यक्त करने के लिए फिलिस्तीनी काफिया पहना था। ठीक ऐसा ही काफिया, दो फिलिस्तीनियों ने भी पहना हूए था, जिन पर गोलिया चली है। इसका मतलब साफ है कि गोली मारने वाले शक्स अमेरिका के नागरिक जे सन जे इटन ने ये जानते हुए इने गोली मारी कि ये फिलिस्तीन लेस्ट एनी मूल के नागरिक है जेसन जे इटन को गिरफतार कर लिया गया है और उन पर केस चलाया जा रहा है अमेरिका की बॉलिस लगातार जेसन जो इटन के बैक्ग्राउंड को तलाश रही है करीब पचास साल का जेसन एक किसान है और मुक्ष तौर पर उसका पडेशा खेती बाडी है लेकिन वो सोचल मीडिया पर भी अक्टिव है और वो फिलस्तीन का समर्थन करने वाले अमेरिका के निताओं के खिलाफ कई टिपणिया कर चुका है एहम बात ये भी है कि जहां पर जेसन ने तीन फिलस्तीनियों को गोली मारी है वो जगह उसके अपार्टमेंट के पास ही है जहां ये तीनों फिलस्तीनी पड़ते हैं वो जगह भी अपार्टमेंट के पास है क्या ये इलाका फिलस्तीनियों के प्रदर्शन से प्रभावित रहा है इसकी भी जाच की जा रही है हमास के कमांडर याया सिन्वार ने इसरेल को फिर से डरा दिया है सिन्वार ने इसरेल की भाशा में ऐसी बात कह दी की बिनियामिन नेतनियाहू बहुत टींशन में है दरसल बंदकों की रहाई के बाद अब कहा जा रहा है कि हमास ने इसरेल के सिर्फ 60 बंधक ही नहीं छोड़े बल्कि इसरेल को 60 बार हरा भी दिया है सीज फायर टूट गया जब युद्ध विराम बढ़ाने पर हमास और इसरेल राजी हुए तो घाजा में तैनाथ इसरेली सेना के टैंक और तोपों ने बंबारी कर दिया शेख रदवान इलाके में धमाके हुए और तहशत पैल गए कि युद्ध फिर शुरू हो चुका है इसरेल फिर टनो टन बंब घाजा पर गिराएगा फिर इमारतें ढहती जाएंगी और हजारों लाशों को मलबे से निकालने का काम फिर शुरू हो जाएगा जिसमें बच्चे होंगे महिलाएं होंगी बुजर्ग भी होंगे क्योंकि नेतन्याहू तो पहले ही कह चुके हैं कि जब तक हमास बाकी है युद्ध बाकी है और घाजा की तबाही जारी रहेगी यानी सीज फायर की उम्रे ज्यादा नहीं है और अब शेक रद्वान में हुए हमलों ने बता दिया कि सीज फायर तूट गया है युद्ध फिर शुरू होगा और हमास इस बार बिलकुल नहीं बचेगा लेकिन हमास को इसका डर नहीं हमास के कमांडर को इसके फिक्र नहीं क्योंकि इसरेल की मीडिया में जो खबरें चाही है उसने यायास सिन्वार का खौफ एक बार फिर पूरे इसरेल में फैला दिया है क्योंकि याया सेनवार को लेकर जो खबर आई है वो वाकई बहुत चौंकाने वाली है ये खबर सुरंग से आई है जहां हमास पूरी तरह एक्टिब है ये खबर हमास के बंधकों ने बताई है वो बंधक जिनको हमास ने रिहा किया है और ये खबर नेतन्याहू के लिए बहुत बड़ा सिर्दर्ट बन चुकी है हमास के कबजे से रिहा हुए एक बंधक ने बता है कि जब गाजा में वो एक सुरंग में कैद करके रखे गए थे तब एक दिन अचानक सुरंग का दर्वाजा खुला और उनके सामने एक व्यक्ति था जो याया सिन्वार बताया जा रहा है वो व्यक्ति इस्रैल में बोली जाने वाली हेब्रो भाशा में बात करने लगा और उसने कहा कि तुम सब यहां हमास के कबजे में मैफूज हो तुम लोगों को डरने के कोई जरूरत नहीं तुमें कोई नुक्सान नहीं होने दिया जाएगा उसकी हेब्रो भाशा बोलने का लाजव बिल्कुल एक इस्रैली व्यक्ति की तरह था शुरू में होने लगा कि इस्रैल का कोई शक्स उन से बात कर रहा है लगन पर ऐसा स्वा कि ये हमास का कमांदर याया सनुवार ही है तुमना हצाली अवड़त बमलू रुट्समा याया सनुवार मित्खब बुंकिर शेलो वनुतन लंपगदे शेलो अटरोरिस्तिम लंड ब्स्ट्च अचलेनो हम फगदीम अलखें बरोश अकुछ मोविलीम कदीमा मिवीम लेसिगीम विमनीगीम इता कुछोत याया सनुवार अब इस्रैल के सिर पर चड़ गया है इसमें कोई शक नहीं कि घाल्यों में जो युद्ध अब तक हुआ है उस पर याया सनुवार की चाप पड़ी हुई है हमास का एक एक हमला याया सनुवार की सरपरस्ती में हो रहा है ये बात इस्रैल की फौज बहुत अच्छी तरह जानती है नेथन याहू ने घाजा पहुँचकर पहले ही बता दिया है कि चाहे सीजफ फायर रहेगा या फिर नहीं इसका हमास को खत्म करने के उनके एजिन्डे पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा वो पहले ही बता चुके हैं कि इस्रैल पर हमला करने वालों को वो चुन चुन कर मारेंगे हमास को जड़ से खत्म कर देंगे अग़ल, प्याज है, हमास जाया हम यानि हमास का पक्का इलाज होगा हमास को पूरी तरह खत्म कर दिया जाएगा इसकी 100% वाली गारंटी नेतन्याहू बार बार दे रहे है घाजा में सीस फायर करके इसरेल को वक्त मिला उसकी सेना को वक्त मिला हमास को भी वक्त मिला दोनों तरफ अपनी ताकत को फिर से जोटाने का काम हुआ होगा ताकि युद्ध के अगले चरण को और खतरनात बनाया जाए लेकिन इन सबके बीट सबसे बड़ा चैलेंज याया सेनवार बन चुका है याया सेनवार जब तक जिन्दा है नेतन्याहू जीत का दावा नहीं कर सकते नेतन्याहू को जब से पता चला है कि याया सेनवार सुरंगों में घूम रहा है और बंधकों से मुलाखात करके उनसे सीधे बात कर रहा है तब से नेतन्याहू के बेचैनी बढ़ गई है इसका मतलब साफ है कि याया सिन्वार जिन्दा है याया सिन्वार युद्ध को कंट्रोल कर रहा है याया सिन्वार बता रहा है कि इस्रेल का एक एक बंधक उसके रहमो करम पर जिन्दा है यही बात इस्रेल को बहुत परिशान कर रही है याया सिन्वार के ओर्डर पर हमास कुछ भी कर गुजरने को तयार है सिन्वार की बहुत ही खास स्ट्रेटजी है जिसके आगे अभी तक इसरेल नाकाम नहीं साबित हुआ है साथ अक्टूबर को होए हमले के बाद हमास के खिलाफ जंग में इसरेल के दो मकसद थे पहला हमास के पास से करीब 2500 बंदकों को आज़ाद कराना जिसके लिए इसरेल को सीजफार करना पड़ा यानि उसका युद्ध और बंबारी काम नहीं आए वो फेल हो गया दूसरा मकसर इसरेल हमास को जड़ से खत्म करना चाहता है लिकन अभी तकिसमे पी इसरेल फेल यी सावित हुआर छर्य किरी इसरेल יש היום הסכמה לאומית בכל מדינת ישראל שאנחנו חייבים להילחם ולנסוח בגלל מה שקרה בשביל העתיד שלנו וגם בשביל העתיד של העולם החופשי שמאס ואייסיס זה אותו דבר ו мест teamwork उस Geschäft ISNoir זה אושמה-בינためने fier इसमें कोई शक नहीं कि याया से नवार ही 7 अक्टूबर को हुए हमास के हमले का मास्टर माइंड है उसी ने साजिश रची उसी ने टार्गट चुना और अब वही घाजा से सब कुछ कंट्रोल कर रहा है गाजा की गलियों में जो युद्ध हुआ है या हू रहा है उसने इस्रेयल को भी बड़े जटके दिये हैं लेकिन नितन्याहू अपने फैसले पर कायम है बंदकों को छोड़ाने वाले सीज फायर के बाद वो हमास पर दस गुना तेज हमला करेगा फिर हमास के पास ना बचने का रास्ता होगा ना भागने का घाजा की गलियों में युद्ध के दौरान हमास ने भी बड़े बड़े दावे किये हैं हमास का दावा है कि उसने इस्रेयल के 180 टैंक और वक्तरबंद गाड़ियों को हमले में खोड़ दिया है घाजा से लगातार ऐसी तज़्वीरे आई हैं जिसमें इस्रेयली टैंक पर घात लगा कर हमले किये गए इस्रेयल ने खुद माना है कि अब तक ग्राउंड ओपरेशन में उसके 70 से जादा सैनिक मारे जा चुके हैं 200 से जादा सैनिक जख में हुए हैं लहाजा हमास के खिलाब जो ताकत इस्रेयल को माना जाता है उसके मताबिक नतीजे तो इस्रेयल को भी नहीं मिले हैं हलाकि नेतनियाहू के सामने अपनी चवी को बनाए रखना बड़ा चैलेंज बन चुका है और घाजा पहुँचकर उनकी पहली कोशिश इसी तरफ नज़र आती है सीजफायर हमेशा के लिए नहीं हुआ है और आगे की लड़ाई जैसी भी होगी उसे लेकर इस्रेयल के ओपर बंधकों वाला प्रेशर पहले के मुकाबले काफी कम होगा क्योंकि बहुत से बंधक खास कर बच्चों और महिलाओं को हमास आजाद कर चुका है इसलिए इस्रेयल का पूरा फोकस अब हमास को खत्म करने पर है